नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का All India Guruji YouTube channel पर। और आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। जैसा कि आप जानते हो पूरे देश में जो है वो कोरोना का यहाँ पर कहर चल रहा है, ना कोई एग्ज़ाम हो रहा है, ना ही कुछ चीज़ें यहाँ, सभी चीज़ें जो है वो यहाँ पर रुकी हुई हैं। तो आज यहाँ पर मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ कि यहाँ पर भारत में होने वाले, इंडिया में होने वाले सात एंट्रेंस एग्ज़ाम की तारीख जो है वो सरकार के द्वारा यहाँ पर घोषित कर दी गई है। कैसे होंगी ये एग्ज़ाम, साथ में हम यहाँ पर बात करेंगे कि National Testing Agency क्या है, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी क्या है जो आपका एग्जाम लेने वाली है। तो आप लोग बहुत ध्यान से इस पूरे वीडियो को जो है वो देखिए और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साथ में उनके साथ शेयर कीजिए जो किसी न किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे, एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे थे, उनके साथ इस वीडियो को जरूर जो है वो शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी या National Testing Agency जो है वो होती क्या है। तो राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए की बात करें तो इसकी जो स्थापना है वो भारतीय संस्था पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत की गई थी। यह एक स्वायत्त संस्था है जो देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश और छात्रवृत्ति हेतु प्रवेश परीक्षाएं आयोजित करती है। मतलब यदि किसी को हायर यहाँ पर एजुकेशन में जाना है, किसी को जो है वो उच्च शिक्षण संस्थानों में एडमिशन लेना है, तो उनका जो एडमिशन होगा उसकी प्रोसेस और उनको जो स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है उसकी जो परीक्षाएँ होती हैं वो सब कुछ ऑर्गेनाइज कराने का काम करती है National Testing Agency या राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी। इसके बाद यदि हम बात करें इसका महत्व क्या है, तो एनटीए या National Testing Agency जैसी विशिष्ट परीक्षण एजेंसी की स्थापना से केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड मतलब कि सीबीएसई, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद मतलब कि ए आई सी टी ई, इसके जैसे और भी जो संस्थाएं हैं वो परीक्षा आयोजित किया करती थी, अभी एंट्रेंस एग्जाम आयोजित किया करती थी। अब उनको इसकी ज़रूरत नहीं है, उनका बोझ अब कम कर दिया गया है और यहाँ पर National Testing Agency जो है उसकी यहाँ पर स्थापना की है और वो जो है अब आपके सारे एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट कराती है। इसके बाद यदि हम बात करें तो National Testing Agency प्रत्येक वर्ष ऑनलाइन माध्यम से कम से कम दो बार परीक्षाओं का आयोजन करता है, जिससे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए भी प्रवेश के अवसर बढ़ जाते हैं। मान लीजिए आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तब भी आप जो है वो यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम दे पाएंगे, आपको कोई भी रुकावट यहाँ पर नहीं होगी। ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट से बता रहा हूँ। इसके बाद बात करते हैं एनटीए जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों में पहुंच बढ़ाने के लिए तथा अभ्यर्थियों की सुविधा हेतु जिला स्तर और उप जिला स्तर पर अपने केंद्र स्थापित कर रहा है। मतलब आपके जिले में भी होगा और जिले के अंदर भी जो है वो आपके केंद्र यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, जिससे सभी की पहुंच यहाँ पर आसान हो जाए। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी ने एक मोबाइल ऐप प्रारंभ करने के साथ ही अभ्यास परीक्षण केंद्रों की स्थापना की है, जहां पर आप डेमो देकर देख सकते हो, मॉक टेस्ट देकर देख सकते हो कि एग्जाम किस तरीके से होता है, जिससे कि जब भी आप फाइनल एग्जाम में बैठे तो आपको कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो National Testing Agency है वो कौन-कौन से एग्जाम आपके कंडक्ट कराती है। तो आपके सामने यहाँ पर पूरी लिस्ट है। यहाँ पर हम बात करें नीट यूजी 2020 परीक्षा हो, जेईई मेंस की परीक्षा हो, ठीक है। और ये कब कब ऑर्गेनाइज करती है वो सारा चीज़ इसमें लिखा हुआ है। UGC NET, CSIR UGC NET, common management admission test जिसको हम सी मैट बोलते हैं, जी पैट हुआ, ए आई ए पी जी टी हुआ, एन सी एच एम हुआ, इग्नू के यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं वो कंडक्ट कराते हैं, एम बी ए और बी एड के जो प्रवेश एग्जाम होते हैं, एंट्रेंस टेस्ट होते हैं, वो एग्जाम किया जाता है, ए I triple E का एग्जाम, जे एन यू ई टी का एग्जाम, डुएट का एग्जाम या I I F T M B A प्रवेश परीक्षा जो होती है वो सारे एग्जाम जो है वो एन टी ए के द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर इस वीडियो में आपको क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो देने वाला था। इसके बाद तो वो ये है कि यहाँ पर एक ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है एनटीए के द्वारा, जहां पर यह बताया गया है कि आपके सात एग्ज़ाम यहां पर कंडक्ट होने वाले हैं सितंबर से अक्टूबर के मंथ के बीच में जो है वो आपके एग्ज़ाम होंगे। तो कौन-कौन से एग्ज़ाम कब होंगे उसकी बात करते हैं, और यहाँ पर और कुछ एक नई चीज़ निकल कर सामने आई है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले एग्जाम की यदि हम बात करें तो आप देखोगे दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट जो डुएट कहलाता है वो आपका होगा यहाँ पर 6 से लेकर 11 सितंबर को। ये कंपलसरी जो है वो होने ही वाला है, यहाँ पर बोल दिया गया है। साथ में यहाँ पर सेकंड बात करते हैं तो यहाँ पर ए I triple E ए जो आई सी आर के द्वारा जो है वो लिया जाता है, जो कि एक बैचलर डिग्री प्रोग्राम के लिए लिया जाता है अंडर ग्रेजुएशन के लिए, उनका एग्जाम होगा 7 से 8 सितंबर को। यहाँ पर इग्नू का एमबीए एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है जो कि होगा 15 सितंबर के दिन। UGC national eligibility test UGC NET का जो एग्जाम होगा वो आपका होगा 16 से 18 सितंबर और 21 से 25 सितंबर के बीच में, ये आप ध्यान रखिएगा। All India AYUSH post graduate entrance test जो आपका होता है वो आपका होने वाला है 28 सितंबर को, ये भी आपको ध्यान में रखना है। साथ में PhD एंट्रेंस एग्जामिनेशन वो होगा आपका 4 अक्टूबर को, और इसके अलावा मास्टर डिग्री प्रोग्राम या जो डॉक्टरल डिग्री प्रोग्राम होते हैं, जेआरएफ हुआ, एसआरएस हुआ, इन सब की एग्जाम डेट जो है वो बहुत जल्दी यहाँ पर अनाउंस की जाएगी। इसके बाद यदि हम बात करते हैं, ये जो परीक्षाओं का आयोजन है ये 6 सितंबर से लेकर 4 अक्टूबर तक चलने वाला है। इन सभी प्रवेश परीक्षाओं का आयोजन 6 से लेकर 4 अक्टूबर के बीच किया जाना है। हालांकि agency I C A R A I triple E A twenty twenty प्रवेश परीक्षा की तारीख भी जल्दी यहाँ पर घोषित कर दी जाएगी। इसके अलावा एन टी ए ने 29 अगस्त को होने वाली A I A G P E T परीक्षा स्थगित कर 28 सितंबर को आयोजित करने का फैसला यहाँ पर लिया है। और ये जो सारी परीक्षाएं हैं इसके एडमिट कार्ड आपको एग्ज़ाम के 15 दिन पहले जो है वो जारी किए जाएंगे, तो ये भी आप जो है वो चेक कर सकते हैं। मई और जून में होनी थी ये परीक्षा। ये जो आपको यहाँ पर आ, मैंने आपको यहाँ पर जो कैलेंडर दिखाया है ये सारे एग्जाम आपके मई और जून में होने वाले थे, लेकिन एनटीए ने जो है वो शुरुआत में इन परीक्षाओं को मई और जून के महीने में निर्धारित किया था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से हुए लॉकडाउन के कारण इन सभी परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया। और अब ये सभी परीक्षाएँ जो है वो आपकी कब होंगी यहाँ पर, वो आपकी की जाएंगी सितंबर से लेकर अक्टूबर तक। 16 से 25 सितंबर के बीच आयोजित की जाएगी नेट की परीक्षा। ठीक है, यदि हम बात करते हैं नेट का एग्जाम, नीट का एग्जाम 2020 का, तो एनटीए ने कोरोना वायरस महामारी के कारण राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट यूजी आयोजित करने की नई तारीख अब 13 सितंबर 2020 कर दिया है। एनटीए ने आधिकारिक सूचना जारी की जिसमें एडमिट कार्ड जारी करने के साथ नीट 2020 परीक्षा की तारीख और समय की पुष्टि की गई है। नीट परीक्षा 2020 दोपहर 2 बजे से शाम को 5 बजे तक जो है वो आयोजित की जाएगी। एनटीए की यदि हम बात करते हैं, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी की बात यदि हम यहाँ पर करते हैं, तो नीट 2020 परीक्षा को ऑफलाइन मोड में आयोजित किया जाएगा। नीट 2020 परीक्षा में सीटों की संख्या की बात करें तो उन्यासी हज़ार दो सौ अड़तालीस एम बी बी एस की सीट है, छब्बीस हज़ार नौ सौ उनचास बी डी एस, बावन हज़ार सात सौ बीस आयुष की सीट है और पाँच सौ पच्चीस वी वी एस सी और ए एच यहाँ पर जो वैकेंसी है वो यहाँ पर की गई है रिलीज। एंट्रेंस एग्जाम है, ये सीट आपकी यहाँ पर जो है वो रखी गई है। इसके अलावा इसके यदि हम लेटेस्ट अपडेट की बात करें तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर यह है कि जैसे ही यहाँ पर रमेश पोखरियाल निशंक जो कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने इसकी जानकारी दी तो यहाँ पर सुब्रमण्यम स्वामी ने इनके ट्वीट को रिट्वीट किया और यहाँ पर ये बोला है कि साहब ये जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं इनको दीपावली के बाद कराना चाहिए, ऐसा यहाँ पर सजेशन दिया हुआ है कोविड के कारण। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में भी एक याचिका दायर की गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है याचिका को खारिज कर दिया है और आपके जो एग्ज़ाम होने वाले हैं ये आपके सितंबर से लेकर अक्टूबर माह तक जो है वो होंगे ही होंगे। तो ये था आज का हमारा पूरा सेशन। यदि आप ऐसे ही और भी वीडियोस को जो है वो देखना चाहते हो, ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लेना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में ऐसे ही और भी वीडियोज़ के साथ। Thank you very much. जय हिंद।